Hello everyone, welcome to the new learning video. और आज की वीडियो में हम बात करेंगे अबाउट स्टॉक मार्केट इंडिसेस। सबसे पहली चीज़ हमारे पास आती है कि index क्या होते हैं, ठीक है। So index is basically a group of companies, ठीक है, ग्रुप ऑफ कंपनीज होती हैं जो कि लिस्टेड होती हैं हमारी स्टॉक मार्केट में, ठीक है। तो मान लो ये ग्रुप ऑफ कंपनीज की जो भी ओवरऑल परफॉर्मेंस होगी, ठीक है, ओवरऑल परफॉर्मेंस होगी, फॉर एग्जांपल मान लो ये फॉल कर रही है, ठीक है, ग्रुप ऑफ कंपनीज की ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है वो नेगेटिव है, तो index क्या होगा, नेगेटिव हो जाएगा। अगर ये पॉजिटिव है तो index पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो ये होता है हमारे पास index. अब हम बात करेंगे कि हमारी इंडियन स्टॉक मार्केट में मेजरली दो एक्सचेंजेस होती हैं और डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी की कंपनीज होती हैं। इस पर मैंने वीडियो बना रखी है, आप उसे जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक डाल दूंगा। सो एनीवेज देखो अब कौन सी मेजर कौन सी होती है हमारे पास, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है, एंड बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। तो अब हम देखेंगे कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में कौन से मेजर index है। वैसे तो काफ़ी होते हैं, लेकिन जो मेजर है हम उसकी बात करेंगे। देखो पहली चीज़ आती है हमारे पास जो मेजर index है वो है Nifty50। अब इसमें क्या होता है, 50 large cap companies of Indian economy, ठीक है, 50 लार्ज कैप कंपनीज का ये ग्रुप होता है, ठीक है, जो कि मान लो अब ये 50 लार्ज कैप कंपनीज अगर इनकी ओवरऑल परफॉर्मेंस क्या है, ऊपर जा रही है तो Nifty50 का index भी ऊपर जाएगा, और अगर ये नीचे जा रही है तो Nifty50 का index भी नीचे जाएगा, ठीक है। तो ये पहली चीज़ होगी। अब इसमें क्या होता है, देखो वेरियस सेक्टर की, वेरियस सेक्टर्स की कंपनीज होती हैं, ठीक है। अब ये हम बात करेंगे कि कौन से सेक्टर हो सकते हैं, जैसे कि एफएमसीजी, ठीक है, फार्मा, आईटी, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट जो मेजर सेक्टर हैं उनकी कंपनीज होती हैं। इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे कौन सी होती हैं, ठीक है। उसके पहले आप देख लो कि देखो आप 50 लार्ज कैप कंपनीज होगी, वेरियस सेक्टर की कंपनीज होगी, एफएमसीजी, फार्मा, आईटी एटसेट्रा, ठीक है। साथ में हम बैंकिंग भी, जैसे कि बैंकिंग भी होती है। तो अब देखो इसे क्या माना जाता है, इसे माना जाता है कि बेंचमार्क, ठीक है, बेंचमार्क, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, index ऑफ ओवरऑल परफॉर्मेंस। किस चीज़ की ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात हो रही है अब यहाँ पे, ऑफ इंडियन इक्विटी मार्केट, ठीक है, इंडियन इक्विटी मार्केट। तो इसे ये बोला जाता है, अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बोलूँ तो अगर index डाउन है Nifty50 का तो बोला जाता है कि जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है ना हमारी इंडियन इक्विटी मार्केट की वो क्या है, डाउन है। और अगर वो राइज कर रहा है यानी कि बढ़ रहा है, पॉजिटिव है, तो उसे बोला जाता है कि अच्छी चल रही है ओवरऑल परफॉर्मेंस, ठीक है। तो ये चीज़ है Nifty50। तो अब देखते हैं हम 50 लार्ज कैप कंपनीज कौन सी होती है इसमें। तो देखो अगर हम देखें यहाँ पे Nifty50 में 50 कंपनीज होती हैं लार्ज कैप और इनकी वेटेज होती है कुछ, ठीक है, यहाँ पे हम देख पा रहे हैं। और अगर आप डिटेल में देखना चाहते हो तो आप एनएसई की वेबसाइट पे जाके सर्च कर सकते हो, आपको वहाँ से मिल जाएगी। देखो वेटेज की भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है यहाँ पे कि कुछ कंपनी की वेटेज ज़्यादा होती है, कुछ की कम होती है। तो अगर जिस कंपनी की मान लो वेटेज ज़्यादा है उस ग्रुप ऑफ कंपनीज में, अगर वो राइज करेगी, जैसे रिलायंस राइज करेगी तो क्या होगा, ओवरऑल निफ्टी ज़्यादा राइज करेगी इन कंपैरिजन टू अगर हम देखें यहाँ पे बजाज फाइनेंस, इसकी वेटेज कम है तो ये अगर राइज भी करेगा तो इतना फ़र्क नहीं आएगा nifty50 में जितना कि जिसकी वेटेज ज़्यादा है, जैसे कि H D F C bank, T C S या फिर रिलायंस की, इस हिसाब से ये चीज़ें होती है, ठीक है। तो अगर आप डिटेल में इन देखना चाहते हो कि कौन सी कंपनीज है, क्या वेटेज है, तो आप जाके एनएसई की वेबसाइट पे देख सकते हो, ठीक है। तो अब देखो और क्या चीज़ आती है हमारे पास, हमें ये चीज़ें तो पता लग गई nifty50 में। अब हमारे पास दूसरा index जो इंपॉर्टेंट है वो कौन सा होता है, यानी कि bank nifty, ठीक है। ये किसमें है, एनएसई की बात हो रही है। bank nifty में क्या होते हैं, अब बैंक्स होते हैं 12 बैंक्स, ठीक है, 12 जो बैंक्स है हमारे पास वो होते हैं bank nifty में। कौन से बैंक्स, जो लिस्टेड है एनएसई में, ठीक है। और ये किस चीज़ के बारे में हमें बताते हैं, ओवरऑल परफॉर्मेंस, ठीक है, ओवरऑल परफॉर्मेंस ऑफ कौन सा सेक्टर हो जाएगा हमारे पास, ये banking sector of Indian economy, ठीक है। तो इसमें कौन सी कौन से बैंक्स होते हैं, कौन सी बैंकिंग कंपनीज होती हैं, ये देखो यहाँ से हम देख सकते हैं। जब मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ कि निफ्टी बैंक यानी कि bank nifty में कौन से होते हैं, तो आप देख लो H D F C bank, I C I C bank, ऐसे इस तरह से जो 12 बैंक्स होते हैं और इनकी वेटेज होती है। तो ये सेम फंडा जो मैंने बोला था कि वेटेज जैसे इसकी वेटेज ज़्यादा होगी, अगर उसमें चेंज आएगा तो उसकी वजह से निफ्टी बैंक में भी index में ज़्यादा चेंज आएगा, ठीक। तो ये तो हो गया निफ्टी बैंक। अब इसके अलावा कुछ होते हैं हमारे पास सेक्टोरल इंडिसेस, ठीक है, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स के भी index होते हैं हमारे पास। तो वो कौन से होते हैं, देखो सेक्टोरल इंडिसेस, जैसे कि आईटी सेक्टर का अलग से यानी कि ग्रुप ऑफ कंपनीज बनाई, ठीक है। और जैसे मैंने बोला था कि ग्रुप ऑफ कंपनीज को बोलते हैं हम index, तो जब आईटी सेक्टर की कंपनीज इकट्ठा होके एक index बना लेती हैं, ठीक है, ग्रुप ऑफ कंपनीज बन जाती है, तो वो कौन सा हो गया, IT, right, Nifty IT, ठीक है, निफ्टी आईटी। सिमिलरली निफ्टी कौन सी हो जाएगी, फार्मा। ऐसे डिफरेंट डिफरेंट सेक्टोरल इंडिसेस होते हैं हमारी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में। अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो इनके बारे में तो आप एनएसई की वेबसाइट पर जाके सिंपली देख सकते हो कि कौन से कौन से index होते हैं, कौन सी कौन सी उसमें ग्रुप ऑफ कंपनीज है, कितनी वेटेज है, ये सारा कुछ। तो ये बात होगी हमारे पास एनएसई की कि एनएसई में कौन से index होते हैं। अब दूसरी चीज़ क्या आती है हमारे पास, दूसरी एक्सचेंज जो हमने बात की थी बीएसई यानी कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। इसमें भी जो मेजर index है ना, सबसे मेजर वो है sensex, ठीक है, आपने नाम भी सुन रखा होगा। तो sensex में क्या होता है, 30 कंपनीज होती हैं, ठीक है। ये 30 कंपनीज कौन सी हैं अब, जो लिस्टेड है कहाँ पे, बीएसई में, ठीक है, क्योंकि बीएसई का index है ना, तो जो लिस्टेड है बीएसई में वो 30 कंपनीज होती हैं इसमें sensex में। तो देखो इसमें, इसमें भी क्या होते हैं, सेक्टोरल इंडिसेस होते हैं, ठीक है, इसमें भी सेक्टोरल इंडिसेस होते हैं। तो वो कौन से होते हैं, जैसे कि बैंकिंग, ठीक है, बैंकिंग कैटेगरी के हो जाएंगे, और हो जाएंगे हेल्थ केयर कैटेगरी के हो जाएंगे, ठीक है। तो इस कैटेगरी के सेक्टोरल इंडिसेस होते हैं, यानी कि ग्रुप ऑफ कंपनीज के। इसे हम कैसे देख सकते हैं, for example B S E auto, ठीक है, B S E auto, B S E oil and gas, इस तरह से इसके नाम होते हैं अलग अलग index के, ठीक है, B S E oil and gas, उसके बाद हम बोल सकते हैं बी एस ई I T, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। इसे आप चेक कर सकते हो बी एस ई की वेबसाइट पर जाके, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास sensex का सारा कुछ। तो अब देखो इसमें क्या है, sensex में जो थर्टी कंपनीज है वो कौन सी है वो भी हम देख लेते हैं। तो ये देखो सिंपली sensex की जो थर्टी कंपनीज है वो हम देख पा रहे हैं यहाँ पे। सिंपली जो मेजर कंपनीज होती हैं, यानी कि Nifty 50 या फिर sensex में जो टॉप कंपनीज है वो तो यहाँ पे कॉमन ही होती है, आगे जाके डिफरेंट हो जाती हैं अगर कुछ उस हिसाब से ग्रुप ऑफ कंपनीज बना रखी है sensex में या फिर Nifty 50 में। तो ये उनकी वेटेज है, उसके अकॉर्डिंग आप चेक कर सकते हो सारा कुछ कि जो ज़्यादा बढ़ेगा उस हिसाब से हमारा index भी बढ़ेगा sensex, जिस हिसाब से हमारे जो मेजर वेटेज वाले स्टॉक्स है वो बढ़ेंगे या कम होंगे, तो उस हिसाब से बढ़ेंगे या कम होगा हमारा sensex, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया कि जो इम्पोर्टेंट हमारा क्या है index है बी एस ई में, यानी कि sensex, ठीक है। और इसके अलावा सेक्टोरल इंडिसेस होते हैं। अब देखो ये तो हमने सीख लिया कि इंडिसेस होते हैं सारा कुछ, लेकिन ये चीज़ क्या देखो अब अब आप एक चीज़ याद रखना कि आप ना index को डायरेक्टली खरीद नहीं सकते। जैसे आप रिलायंस का जो शेयर होता है वो बाय कर लेते हो ना, तो हम index को डायरेक्टली बाय या फिर सेल नहीं कर सकते, ठीक है। हम क्या करते हैं इसमें डिफरेंट डिफरेंट देखो क्या होता है, फ्यूचर एंड ऑप्शंस, आपने सुना होगा ना कि F N O trading, future and options trading, ठीक है। तो फ्यूचर एंड ऑप्शंस जो होते हैं हमारे पास उस तरीके से, ठीक है, उनके कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, हम उन्हें बाय या फिर सेल करते हैं और index में ट्रेड करते हैं, ठीक है। तो अब सेक्टोरल इंडिसेस की बात हुई या फिर मेन index की, तो मान लो अब आपको लग रहा है कि ये ग्रुप ऑफ कंपनीज अच्छा परफॉर्म करेंगी तो आप Nifty 50 में ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि नहीं इन कंपनीज का मुझे पूरा नहीं पता फिफ्टी की फिफ्टी, लेकिन मुझे ये यकीन है कि बैंक्स जो है वो अच्छा परफॉर्म करेंगे, तो आप bank nifty में ट्रेड कर सकते हो उस हिसाब से, ठीक है। सिमिलरली सेक्टोरल इंडिसेस, अगर बजट में आया कि आईटी के लिए काफ़ी कुछ क्या हुआ है, मान लो अनाउंसमेंट हुई है, तो क्या कर सकते हो आप, आईटी जो सेक्टर के यानी कि आईटी निफ्टी यानी कि निफ्टी आईटी है उसमें आप ट्रेड कर सकते हो, निफ्टी फार्मा में कर सकते हो। तो इस हिसाब से होता है, आप फ्यूचर एंड ऑप्शन इसमें कर सकते हो। लेकिन जो मेजर है हमारे बीएसई का वो sensex है, और यहाँ पे कौन से है Nifty 50, bank nifty, आप फिन निफ्टी भी बोल सकते हो, ठीक है। ऐसे डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, वो आपकी मर्जी है आप किस में करना चाहते हो, ठीक है, index में ट्रेड। तो गाइज ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने सीखा सारा कुछ अबाउट इंडिसेस यानी कि इंडियन stock market इंडिसेस। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो से कुछ सीखने को मिला, वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.